हम ये पक्का करना चाहते हैं कि Creators और दर्शकों के पास YouTube पर सुरक्षित रहने के लिए जरूरी टूल और जानकारी हमेशा उपलब्द हो ज्यादतर Creators और दर्शक YouTube का इस्तिमाल विडियो शेर करने एक दूसरे से जुड़ने और कुछ सीखने के लिए करते हैं लेकिन कई बार उन्हें नफरत और उत्पीडन का सामना करना पड़ता है इससे दर्शकों और Creators दोनों को ही मुश्किल होती है इस विडियो में हम आपको कुछ नीतियों, टूल और सुविधाओं के बारे में बताएंगे जिनसे आप YouTube पर सुरक्षित महसूस करें सबसे पहले बात करती है YouTube की कुछ नीतियों की ये नीतिया नफरत और उत्पीडन के खिलाफ सुरक्षा करने में Creators और दर्शकों की मदद करती है पहले नफरत फैलानी वाली भाशा से जुड़ी नीति इसी विडियो की भाशा को नफरत फैलानी वाली भाशा तब माना जाता है जब उसमें लोगों के ग्रूप के खिलाफ नफरत या हिंसा का प्रचार किया गया हो जैसे उम्र, लिंग, नसल, दिव्यांगता, धर्म, यौन रुझान या जाती YouTube पर नफरत फैलानी वाली भाशा की अनुमती नहीं है और हम ऐसे content को हटा देते हैं जिसमें किसी व्यक्ति या समूह के प्रती हिंसा या नफरत फैलाने की बात की गई हो अब उत्पीडन से जुड़ी हमारी नीती हम content को उत्पीडन करने वाला तब समझते हैं जब किसी व्यक्ति के साथ किसी आंतरिक विशेशता की बज़े से गलत या नुकसान पहुचाने वाला व्यवहार किया जाता है जैसे की सुरक्षत ग्रूप के लिए उनकी सदसिता यौन उत्पीडन के शिकार होनी या कोई शारीरिक विक्रती हो इसमें नुकसान पहुचाने वाला व्यवहार जैसे धमकी देना ब्लाकमेल करना, डराना धमकाना, किसी की निजी या पहचान से जुड़ी जानकारी प्रकाशित करना या किसी के खिलाफ गलत व्यवहार को बढ़ावा देना जिसे ब्रिगेडिंग भी कहा जाता है उथपीडन करने वाले कॉंटेंट यूट्यूब पर अनुमती नहीं है अब जब आप हमारी नीतियों के बारे में जान गए हैं तो आएए आपकी सुरक्षा के लिए बनाए गए टूल के बारे में बात करते हैं हम दो विकल्पों की बात करेंगे पहले आप उन चीजों की शिकायत कर सकते हैं जो नीतियों का उलंगन करते हैं दूसरा आप अपनी चैनल पर आने वाले टिपनियों को मॉडरेट कर सकते हैं तब भी जब वे हमारी नीतियों का उलंगन ना कर रही हों आईए, जानते हैं कि नीतियों का उलंगन करने वाले कॉंटेंट के खिलाफ गलत या बुरे बरताव की शिकायत कैसे कर सकती हैं। अपने डेस्टॉब या मोबाइल से तीन बिंदू वाले मेन्यू पर क्लिक करें और शिकायत करें का विकल्प चुनें। आपसे विडियो में हो रहे उलंगन की वजह चुनने के लिए कहा जाएगा। आप समीक्षा टीम की मदद के लिए अन्य जानकारी भी दे सकती हैं। जैसे की टाइम स्टैंप या उलंगन से जुड़ी जानकारी। आप टिपणियों, थंबनेल और प्लेलिस्ट की शिकायत भी इसी तरीके से कर सकते हैं। हमेशा तीन बिंदू वाले मेन्यू पर जाएं और शिकायत करें। चुने, ध्यान दे, नफरत और उत्पीडन वाले कॉंटेंट की शिकायत करने वाले की पहचान छिपी रहती है। दूसरे उप्योग करता नहीं पता कर सकती हैं कि किसने शिकायत की। अगर आपको किसी पूरे चैनल की शिकायत करनी हैं, प्रतिरूपन या बैनर और प्रोफाइल फोटो का घलत इस्तिमाल होने के कारण, तो उस चैनल के पेज पर जाएं जिसकी शिकायत करनी हैं। फिर शिकायत करें पर क्लिक करें। ध्यान दें, जब किसी कॉंटेंट या विडियो की शिकायत करती हैं, तो वह अपने आप नहीं हटता। यूट्यूब का स्टाफ उस कॉंटेंट की हर समय समीक्षा करता है। शिकायत वाले कॉंटेंट की समीक्षा कम्यूनिटी दिशा निर्देशों के मताबिक की जाती है। और साथ ही उम्र उपयुक्तता के लिए जाच की जाती है। अगर हमारी टीम को कोई उलंगन नहीं मिलता है, तो कॉंटेंट हमारी साइट पर वैसा ही रहता है। उसमें कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। अगर कोई आपकी निजी या खास पहचान से जुड़ी जानकारी का इस्तिमाल किया जा रहा है। या निजता से संबंदित आपको कोई समस्या आ रही है। तो कृप्या हमारी सहायता केंदर पर जाएं। यहां आप निजता से जुड़ी शिकायत करने का तरीका देख सकते हैं। चलिए, आप टिपणियों को प्रबंदित करने वाले टूल के बारे में बात करते हैं। अगर आपको टिपणियों में उत्पीडन या बुरा बरताव दिखाई दी रहा है, तो आप इसका इस्तिमाल कर सकती हैं। सबसे पहले, आप अपने चैनल पर की गई टिपणियों को हटाने का विकल्प चुन सकती हैं। आप यह काम यूट्यूब स्टूडियों में प्रकाशित किये गए टाब से कर सकती हैं। या विडियों में जाकर वाच पेज से डेस्टॉप या मुबाइल पर तीन बिंदू वाले मेन्यू पर क्लिक करके और हटाई चुनकर ऐसा कर सकती हैं। टिपणी करने वाले को पता नहीं चलेगा कि आपने उनकी टिपणी हटा दी है। अगर कोई लगातार घलत टिपणीयां कर रहा है तो आप अपनी चैनल पर उसकी टिपणीयां छिपा सकती हैं। टिपनी करने वाले को छिपानी से आपके वीडियो पर की गए उसकी सभी टिपनियां छिप जाएंगी। उसकी पिछली सभी टिपनियां 48 घंटों में छिप जाएंगी। और उसे पता नहीं चलेगा कि आपने टिपनी छिपा दी है। साथ ही आपकी वीडियो पर नई टिपणी करते समय भी, उन्हें यह बात पता नहीं चल पाएगी। टिपणी करनी वाले को छिपानी के दो तरीके हैं। पहला उसकी मौझूदा टिपणी से और दूसरा यूट्यूब स्टूडियो से। अगर आपके चैनल या वीडियो पर उन्होंने कोई टिपणी की है, तो तीन बिंदू वाला मेन्यू पर क्लिक करें। और फिर उप्योग करता को चैनल से हटाएं, विकल्प चुन सकते हैं। या उन्हें यूट्यूब स्टूडियो से चिपाने के लिए उप्योग करता की चैनल का URL कॉपी कर सकते हैं। फिर यूट्यूब स्टूडियो में सेटिंग, फिर कम्यूनिटी पर जाएं। चिपाई गए उप्योग करता बॉक्स में चैनल का URL चिपकाई और सेव करें पर क्लिक करें। आप टिपने वाले पूरे सेक्षन की गलत और बुरे बरताव से सुरक्षा के लिए कौन से टूल इस्तिमाल कर सकते हैं। आप ब्लॉक किये गए शब्दों की सूची बना सकते हैं। कभी-कभी लोग ऐसे शब्द या वाक्यांश इस्तिमाल करते हैं जो आप अपने चैनल पर नहीं दिखाना चाहते हैं। यूट्यूब स्टूडियो में सेटिंग और फिर कम्यूनिटी पर जाएं। यहां ब्लॉक किये गए शब्दों का सेक्षन दिखेगा। इसमें आप ऐसे शब्द या वाक्यांश जोड सकते हैं, जिनहें आप टिपणी सेक्षन में नहीं दिखाना चाहते हैं। जब कोई इन ब्लॉक किये गए शब्दों का इस्तिमाल करेगा, तो ये टिपणी सबको नहीं दिखेंगे, सिर्फ समीक्षा के लिए रोका गया, टाब में दिखाई देगा कुछ Creators इस टाब को नजर अंदाज कर देती हैं, इसलिए उन्हें ये टिपणियां नहीं दिखती है टिपणी करने वाले नहीं जान पाएंगे कि टिपणी को समीक्षा के लिए रोका गया है आप लिंक को ब्लॉक करने का विकल्प चुन सकते हैं इसका मतलब है कि नए टिपणी जिसमें हैश्टाग या यूरल होंगे अपने आप समीक्षा के लिए रोक ली जाएगी आखिरकार आप टिपणी करने की सेटिंग में बदलाव कर सकते हैं आप किसी एक विडियो में ऐसा कर सकते हैं या आगे आने वाले सभी विडियो के लिए टिपणी को डिफॉल्ट सेट कर सकते हैं टिपनी को मैनेज करने की सेटिंग की मदद से आप ये विकल्प चुन सकते हैं। टिपनियों को अनुमती देना, जिन टिपनियों से नीतियों का उलंगन हो सकता है, उन्हीं समीक्षा के लिए रोकना, सभी टिपनियों की समीक्षा के लिए रोकना या टिपनी करने की सुविधा बंद करना. अगर आप टिपनियों को रोकने का विकल्प चुनते हैं, तो वे तब तक नहीं दिखेंगी, जब तक आप मन्सूरी नहीं देते। घलत लगने वाली टिपनियां आपके टिपनियां पेज पर यूट्यूब स्टूडियों में समेक्षा के लिए रोकी गई, टाब में जाकर 60 दिन के लिए रोकी जाती हैं। ऐसी टिपणियां जो खास तोर पर आपत्ती जनक होती हैं, इस टाब में सबसे उपर दिखती हैं। याद रखें, आप यह टाब पूरी तरहे नजर अंदास कर सकती हैं, ताकि आपको यह टिपणियां न देखनी पड़ें। किसी एट विडियो के लिए यह सेटिंग बदलने के लिए विडियो की जानकारी पेज पर जाएं, फिर ज्यादा दिखाएं और फिर टिपणियां और रेटिंग सेक्शन पर जाएं। आगे की सभी वीडियो पर आने वाले टिपणियों के डिफॉल्ट सेट करनी के लिए YouTube Studio में सेटिंग पर जाएं, फिर Community और उसके बाद डिफॉल्ट पर जाएं जो सेटिंग आप चुनते हैं, आपके सभी नए वीडियो की टिपणियों पर लागू होंगी हमारी Creatures, दर्शकों और पार्टर की सुरक्षा हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता है और हम आपको इन टूल को इस्तिमाल करनी के लिए प्रोच साहिद करती हैं इस युनीक और वाइबरन कम्यूनिटी की सुरक्षा में आपके मदद के लिए धन्यवाद देखने के लिए धन्यवाद